दोस्तो आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो हमाच बात करने बाले आज के करकर रासी फल के बारे में कि आज का दिन करकर रासी वालों के लिए कैसा रहेगा दोस्तो वीडियो आगे बढ़ाने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नहीं है प्लानिंग करना सुभ रहेगा साथ ही हार्डवेर के कारोबारी मुनाफ़े के लिए सजग रहें इस्टॉक मेंटेन करते समय ग्रहावकु कोई पसंद को भी प्रात्मिक्ता दें युवा मित्रों के साथ केरियर को लेकर सार्थक भाच्चीत करेंगे और यदि गलत संगती मे हैं तो उसे ततकाल छोड़ने के लिए द्रड संकल्प लेना भूष से के लिए उत्तम रहेगा और अपनी दिंचरिया को नियमित बनाए रखें आज ग्रह कोचर आपके लिए भाग्योद्य इस्तितिया बना रहा है साथ ही रुके कारियों में गती आएगी और सामाजिक मा दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपकी नेगेटिव बातों के बारे में आज घर परिवार और संतान के प्रती चिंदा उत्पन हो सकती है साथी आमदनी अच्छी होने के साथ साथ खर्चों में भी बढ़ोत्री होगी जिसकी वजह से आर्तिक इस्तिति डगमगा सकती है अत दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपके विवसाई के बारे में आज विवसाई और नौकरी में कुछ परिवर्तन लाने की जरूरत है और आप इसमें सफल भी रहेंगे आपकी योगता और काबलियत खुल कर लोगों के सामने आएगी साथ ही जन संपर्क आपके लिए आर्थ सफलता प्राप्त होगी दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपकी लव लाइफ के बारे में वहवाही की जीवन सुक में रहेगा प्रेम संबंदों में नजदी की आएगी जीवन साथी का सहयोग और समर्थन प्राप्त होगा कोई आपसी अनबन समाप्त होगी इससे आपकी स् सिक सांती मिलेगी साथी जीवन साथी व्या परिवार के साथ सौपिंग और मोज मस्ती में समय व्यतित होगा जिसकी वजह से वातावन खुश्म नुमार रहेगा प्रेम संबंदों को लेकर पारिवरक सहमती मिलने से और अधिक प्रगाड़ता आएगी दोस्तों अब बात कर लेती हैं आपके स्वास्त के बारे में स्वास्त संबंदी कोई पुरानी समस्य उत्पन हो सकती है जैसे इसकी नेलर्जी या अस्तमा इसलिए अभी से जाग रुक रहें और मोसम परिवर्तन से होने वाले स्वास्त संबंदी समस्याओं से बचाव रखें इसके लिए आप प्रोजाना योग करें वियायाम करें प्रणायम करें और स्वस्त्र ही